हेलो my foodies friends, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मूली के पराठे, जो 100% गारंटेड है कि बिल्कुल भी नहीं फटने वाले, क्योंकि मैं आज आप लोग को रेसिपी ऐसी बताने वाली हूँ जिससे आपके मूली के पराठे बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे और बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। तो चलिए आज इस रेसिपी को जल्द से जल्द बना लेते हैं। मूली के पराठे बनाने के लिए मैंने चार बड़ी साइज की मूली लिया ली है और इनको मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया था और इनके छिलके निकाल के अलग कर लिए थे। तो देखिए अब हम इनकी सहायता से मूली की मूली को अच्छे तरीके से क्रश कर लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे पतले पतले लच्छे रेडी हो चुके हैं। अब हम इनके सारा का सारा पानी निकालेंगे। तो इसके लिए मैंने एक कटोरा लिया है और इसमें अब मैं एक साफ़ कपड़ा रख रही हूँ। इस कपड़े पर हम जो जितनी हमारी मूलियाँ हैं ना, वो सारी मूली को इसमें ऐड कर लेंगे। सारी मूली को इसमें अच्छे से रख लेंगे। तो देखिए सारी की सारी मूली इस तरीके से रख ली है। आप चाहो तो अपने हाथों की सहायता से भी इसे निचोड़ सकते हो, बट कपड़े की सहायता से निचोड़ने में आपको परफेक्ट रहेगा। इससे क्या फ़ायदा होगा कि हमारी मूली का जितना पानी है ना, वो अच्छे से क्रश हो जाएगा। हाथों की सहायता से अगर हम इसे निचोड़ते हैं ना, तो वो थोड़ा बहुत रह जाता है, जिससे मूली की पूड़ियाँ फटने लग जाती है। लेकिन अगर आप कपड़े की हेल्प से मूली के सारे के सारे पानी को निकालोगे ना, तो ये देखो बिल्कुल परफेक्ट आपकी मूली निकलेगी। तो ये जो पानी है इसे वेस्ट नहीं करना है। आप चाहो तो इसे आटा भी गूंद सकते हो। और देखिए बिल्कुल सूखी सूखी मूली निकल कर के रेडी हो गई है। तो देखिए कितना अच्छा मूली का क्रश निकल के रेडी हुआ है और बिल्कुल सूखी सूखी मूली है, जिससे कि आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी अपने पराठे बनाने में। तो चलिए अब एक पैन ले लेते हैं। पैन में मैं सरसों का तेल ले रही हूँ। आप चाहो तो रिफाइन ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा तड़क जाएगा तब हम थोड़ी सी ग्रीन चिली ऐड करेंगे और थोड़ा सा मैं अदरक का पेस्ट ऐड कर सकती हूँ या फिर टुकड़े ऐड कर सकती हूँ। अब इन्हें थोड़ा अच्छे से से मैं हींग ऐड कर रही हूँ। हींग से क्या होता है ना फ्रेंड, हमारा जो भी खाना है ना वो अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है। तो चलिए अब इसे बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है, तब हम अपनी मूली को ऐड कर लेंगे। मूली को अपने बाकी इंग्रेडिएंट के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अगर मूली अभी इतनी लग रही है फ्रेंड, लेकिन जब ये बनेगी ना तो इसका मसाला बिल्कुल कम हो जाता है। तो देखिए अब इसमें थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, ये बिना झाल वाला है। थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करूँगी, थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करेंगे, थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड करेंगे फ्रेंड, और थोड़ा सा वाइट Salt यूज़ करेंगे और थोड़ा सा ब्लैक Salt भी मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि ब्लैक Salt से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है।
तो चलिए अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मसाले को रेडी कर लेते हैं। इसमें मेरी दूसरी टिप्स ये है फ्रेंड कि जब भी आप mooli ka paratha बनाओ तो आप हमेशा तेज़ आंच में बनाओ, जिससे जितना भी पानी रहता है ना वो पूरा निकल जाएगा और मूली भी ज़्यादा गलेगी नहीं और आपका मसाला बहुत अच्छे से रेडी हो जाएगा। मूली के पराठे बनाते वक्त अगर आप आँच तेज़ रखते हैं ना तो देखिए इसका मसाला कितने अच्छे से रेडी हो गया और बहुत ही जल्दी रेडी हो जाता है। तो चलिए हमने यहाँ आटा गूंद के पहले से रखा था। ये आटा बिल्कुल रोटी के आटे के जैसे हमें गूंदना है, जैसे हम नॉर्मल रोटियाँ बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही आटा हमें लगाना है। तो देखिए बिल्कुल सॉफ्ट सा आटा रेडी हो चुका है। अब इसमें से तोड़ करके मैं एक लोई लूँगी। तो बस लोई इस तरीके से तोड़ लेंगे और छोटी-छोटी हम लोइयाँ बना लेंगे। आप जितने साइज़ की लोइयाँ बना सकते हो आप उतने साइज़ के बना सकते हैं। तो देखिए मैं एक नॉर्मल रोटी के साइज़ की लोई ले रही हूँ। जिस तरीके से हम रोटी बनाते वक्त लोई लेते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें एक लोई लेनी है। अब लोई में सूखा आटा ऐड करेंगे और अब इसे बेल लेंगे। बेलते वक्त हमें नॉर्मल हाथों का यूज़ करना है फ्रेंड, और इसे ज़्यादा बड़ा नहीं बेलना है, हमें बस इतना ही बेलना है ताकि हमारी स्टफिंग अच्छे से फिल हो जाए। तो बस इतने साइज़ का आटा रेडी करके मैं इसमें स्टफिंग डाल रही हूँ। स्टफिंग आप बिल्कुल अच्छे से डाल सकते हैं क्योंकि हम मैं बहुत अच्छे से आपको बताने वाली हूँ, जिससे कि आपकी पराठा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। तो चारों तरीके से इसे बेंड कर देंगे और इसे चारों तरफ से हाथों को घुमाते हुए अपने लोई को इस तरीके से बना लेंगे। अब बनाते वक्त मैं इसे और एक टिप्स बताऊंगी, जो मेरी थर्ड टिप्स है। आप इसे अपने हाथों की सहायता से चारों तरफ इस तरीके से कर लीजिएगा फ्रेंड, जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ। तो इससे क्या होगा, मूली चारों तरफ इवेनली स्प्रेड हो जाएगी और आपका पराठा भी नहीं फटेगा। तो देखिए इस तरीके से मूली को मैंने चारों तरफ से रेडी कर लिया है। और अब देखिए इस तरीके से करने से क्या होता है, आपका mooli ka paratha बहुत बेस्ट रेडी होता है, बिल्कुल भी नहीं फटेगा। देखिए इस तरीके से मैं सारे के सारी लोई को रेडी कर लूँगी ताकि हमारी जो पराठा है उनको रेस्ट मिल जाएगा और वो बिल्कुल इवनली स्प्रेड हो जाएगा। तो देखिए सारे के सारे बना लिया मैंने इस तरीके से। और अब और अब इसमें से मैं एक लोई ले रही हूँ। लोई में थोड़ा सा आटा सूखा ऐड की हूँ और बिल्कुल हल्के हाथों से इसे बेलना है, थोड़ा सा भी प्रेस मत कीजिएगा वरना आपकी मूली निकल सकती है। तो देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से मैं चारों तरफ बेल रही हूँ और बिल्कुल भी हमारा पराठा फटा नहीं है। ये देखिए, देख रहे हैं ना, बिल्कुल किसी भी तरीके से हमारा आटा फटा नहीं है। और तो चलिए मैंने तवा पहले से ही गर्म रखा था और अब इसमें ऐड कर लेती हूँ। जब ये थोड़ा सा नीचे से सिक जाएगा तब इसे पलट लेंगे। आप चाहो तो इसमें Oil ऐड कर सकते हो या फिर घी ऐड कर सकते हो। मैं इसमें नॉर्मल Oil का इस्तेमाल कर रही हूँ। Oil अच्छे से लगा देने के बाद चारों तरफ से हमें इसे Oil लगाना है फ्रेंड। और जब लगा दोगे तो देखिएगा इसे हमें पलटना है और आप देखोगे कि मेरे मूली के पराठे बिल्कुल फूले फूले रेडी हुए हैं। ये देखिए कितने अच्छे से मूली के पराठे रेडी हुए हैं, ना ही बिल्कुल ना ही ये फटे हैं और ना ही कहीं से भी मूली हमारी निकली है और फूले फूले पराठे बनकर रेडी हो चुके हैं। तो देखा फ्रेंड कितनी इजी स्टेप से अगर आप बनाएंगे ना तो हम परफेक्ट mooli ka paratha बना सकते हैं।
तो चलिए हमारा mooli ka paratha रेडी हो चुका है। आप मुझे बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं, मैं आपकी रिक्वायरमेंट फुलफ़िल कर दूंगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड, ताकि मेरी प्यारी प्यारी रेसिपी को आप इंजॉय कर सको। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, कमेंट कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड लोगों को शेयर कीजिएगा।
Thank you so much.
Thank you so much.